Elvish Yadav की मुश्किलें लगातार बढ़ती ही नजर आ रही हैं। पहले एक Youtuber के साथ elvish Yadav ने मारपीट की, एफआईआर दर्ज हुई। फिर एक मामला अब Ghaziabad में दर्ज हुआ है। Elvish Yadav से अब पूछताछ भी की जा सकती है। इसको लेकर एक रिपोर्ट देखिए और समझिए।
Youtuber और बिग बॉस सीजन टू के विजेता रहे elvish Yadav की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। चाहे वो गुरुग्राम का मामला हो मारपीट का, जिसमें कि Youtuber के साथ पिटाई की गई, और उसके बाद या फिर रेव पार्टी में सांप, सांपों के जहर की सप्लाई का मामला हो। नोएडा 49 में ये मामला सामने आया था, मुकदमा दर्ज है और लगातार पुलिस जांच कर रही है। समन भी भेजे जा रहे हैं और साथ ही सूत्रों के हवाले से खबर ये भी मिल रही है कि noida police अब चार्जशीट दाखिल करने वाली है। हालांकि एक नया मामला, एक नई अपडेट और सामने आई है, जिसमें कि Ghaziabad के नंदग्राम थाना क्षेत्र में एक शिकायत दी गई है, जो कि पीएफए के सदस्य हैं, जिनका नाम सौरभ और गौरव बताया गया है। इन्हीं के द्वारा नोएडा में मुकदमा भी एल्विश के खिलाफ दर्ज किया गया है। इसी को लेकर उनकी तरफ से शिकायत दी गई है कि वो जब भी घर आते हैं या जाते हैं, जब या घर से बाहर निकलते हैं तो उनके पीछे कोई कई गाड़ियां पीछे करती हैं और उनका अपहरण की कोशिश की जा रही है। एल्विश के गुंडे, उनकी तरफ से कहा गया है, जो एल्विश के लोग हैं उनकी तरफ से उनका अपहरण की कोशिश की जा रही है। उनकी तरफ से प्रेशर बनाया जा रहा है कि जो मुकदमे उनकी तरफ से नोएडा 49 में किए गए हैं उन मुकदमों को वापस ले लिया जाए। हालांकि Ghaziabad पुलिस से हमारी बात हुई तो Ghaziabad पुलिस का कहना है कि हम तमाम पहलुओं पर अभी जांच कर रहे हैं, जांच के बाद ही स्पष्ट होगा आखिरकार कौन इसमें मेन व्यक्ति है। जिस हिसाब से इन्होंने शिकायत दर्ज कराई है, शिकायत दी है, उस सभी की हम अभी जांच कर रहे हैं। जो तमाम सीसीटीवी आसपास में लगे हैं उनको भी खंगाला जा रहा है और जांच के बाद ही Ghaziabad पुलिस मुकदमा दर्ज करेगी। Ghaziabad से अनिल चौधरी, India News. Youtuber और बिग बॉस सीजन टू।